दोस्तों आज के टाइम में बहुत सारे लोगों को जो है लोन की रिक्वायरमेंट होती है, लोन की ज़रूरत पड़ती है। जैसे कि अगर पढ़ाई करनी है तो उसके लिए एजुकेशन लोन, इसके अलावा जिनको खेतीबाड़ी का काम करना है, किसानी करनी है, उनके लिए एग्रीकल्चर का लोन, जिनको अपना बिजनेस स्टार्ट करना है उनके लिए बिजनेस लोन। ऐसे ही बहुत अलग अलग टाइप्स के जो लोन है बहुत सारे लोगों को ज़रूरत पड़ती है टाइम टू टाइम। लेकिन यार हम में से ज़्यादातर लोगों की जो शिकायत होती है कि यार जब भी हम लोन अप्लाई करने के लिए बैंक में जाते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा चक्कर लगवाते हैं और अलग अलग टाइप्स के डॉक्यूमेंट हमसे मांगते हैं और हमारे पास डॉक्यूमेंट नहीं होने की वजह से हमारा जो लोन है वो रिजेक्ट कर दिया जाता है, कैंसिल कर दिया जाता है। तो इसी प्रॉब्लम को देखते हुए भारत सरकार ने, इंडियन गवर्नमेंट ने Jan Samarth portal यहाँ पर लॉन्च कर दिया है। यानी कि अगर आप भी लोन लेना चाहते हैं तो अब आपको बहुत आसानी से लोन मिल जाएगा। बस वीडियो को ध्यान से और पूरा समझना दोस्तों, क्योंकि जब तक आप समझोगे नहीं आपको समझ में नहीं आएगा। और अगर आप वीडियो को स्किप करके देखोगे, आगे करके देखोगे तो आपको पूरी जानकारी नहीं मिल पाएगी। इसलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को ध्यान से और पूरा समझना ताकि आपको भी बहुत ही आसानी से लोन मिल जाए। हेलो दोस्तों, मेरा नाम नवीन है, आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल humsafar tech. तो चलिए सीखते हैं। लोन अप्लाई करने के लिए आपको सबसे पहले ब्राउजर ओपन करना है अपने फ़ोन पर, जैसे कि गूगल क्रोम ब्राउजर है, और आप सर्च करेंगे जन समर्थ। और यहाँ पर जो पहली वेबसाइट है ना गाइस, www.jansamarth.in, ये गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है जिसके थ्रू आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर national portal for credit linked government schemes, और यहाँ पर 13 से ज़्यादा यहाँ पर जो है स्कीम है। अभी और भी स्कीम यहाँ पर ऐड होंगी फ्यूचर में। इसके अलावा 4 यहाँ पर लोन कैटेगरी है, कैटेगरी भी अभी फ्यूचर में और ऐड होने वाली है। और इसके अलावा यहाँ पर 125 से ज़्यादा लेंडर्स ऑन प्लेटफॉर्म, यानी कि जो लोन देने वाले बैंक्स है और अलग अलग कंपनीज है, यहाँ पर ये 125 से ज़्यादा है, अभी और भी ऐड होने वाला है। इसके अलावा आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप क्या क्या लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि आप एजुकेशन लोन में यहाँ पर 3 स्कीम है और स्कीम अगर आपको देखनी है तो यहाँ पर आप आएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अलग अलग स्कीम है। इसके अलावा एग्रीकल्चर, यानी कि अगर आप खेती बाड़ी करते हैं तो आपको यहाँ पर किसान लोग जो है लोन ले सकते हैं। यहाँ पर आप आएंगे तो 3 स्कीम यहाँ पर भी देखने को मिलती है। इसके अलावा यहाँ पर जो है बिजनेस के लिए भी लोन ले सकते हैं, जिसके तहत आप 6 स्कीम के थ्रू यहाँ पर जो है लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर अलग अलग 6 स्कीम है। इसके अलावा यहाँ पर लिवलीहुड लोन है तो यहाँ पर इसकी भी एक स्कीम है। और यहाँ पर अगर आप और भी लोन अप्लाई करना चाहते हैं, व्यू ऑल स्कीम देखेंगे तो जो भी आपको लगता है कि हाँ आपको रिक्वायरमेंट है, आपको नीड है लोन की, तो आप अपने हिसाब से यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो अभी जैसे मान के चलिए आपको एजुकेशन लोन लेना है, आपको पढ़ाई करनी है।
और यार गाइस आप एक चीज़ भूल जाते हो, वीडियो को लाइक करना, तो यार फटाफट से एक लाइक ज़रूर कर दो।
तो अगर आपको एजुकेशन लोन लेना है तो यहाँ पर अलग अलग स्कीम है, आप देख पाएंगे। और कौन कौन पर्सन यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई कर सकता है, यहाँ पर डिटेल्स दी गई है।
जैसे कि अगर आप पढ़ाई करना चाहते हैं, ग्रेजुएशन करना चाहते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन करना चाहते हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल है। बस आपको यहाँ पर आना है ऊपर आगे और आप क्लिक एलिजिबल पे क्लिक करेंगे। अब आपसे पूछेगा कि आप कहाँ पर पढ़ाई करना चाहते हैं। अगर आप इंडिया में करना चाहते हैं तो आप विद इन इंडिया सेलेक्ट करेंगे। अगर आप आउटसाइड यानी कि अगर आप विदेश में पढ़ाई करना चाहते हैं तो आउटसाइड इंडिया करेंगे। तो जैसे इंडिया में किसी को पढ़ाई करनी है, लोन चाहिए, तो यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। इसके अलावा enter your gross family annual income, यानी कि आपकी फैमिली की पूरे साल में आपकी फैमिली में कितना इनकम होती है, यानी कि पूरा साल का 12 महीने का आप जोड़ लेंगे, ठीक है। अगर मान के चलो किसी की इनकम 20,000 रुपये है तो एक साल का बनता है 2,40,000 रुपये। तो यहाँ पर जो है अप टू 2,50,000 से कम, ठीक है, या फिर 2.5 लाख से 4 लाख के बीच में, या 4 लाख से 6 लाख के बीच में, तो आप यहाँ पर जो है सेलेक्ट करेंगे। जैसे मान के चलिए हमारे जो फैमिली मेंबर है उनकी 2.5 लाख से कम की इनकम है एक साल में। इसके अलावा यहाँ पर जो है सेलेक्ट your social category, तो यानी कि कैटेगरी आपकी जनरल है, ओबीसी है, एसटी है, एसटी है, तो यहाँ पर आप जो है सेलेक्ट कर लेंगे। Select the course you wish to attend, यानी कि आप क्या करना चाहते हैं, क्यों आप लोन लेना चाह रहे हैं। आप ग्रेजुएशन की पढ़ाई करना चाहते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन की करना चाहते हैं, आप डॉक्टर बनना चाहते हैं, इसके अलावा अदर किसी कोर्स की करना चाहते हैं, तो आप सेलेक्ट कर लेंगे अपने हिसाब से, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर मैं पोस्ट ग्रेजुएशन की पढ़ाई करना चाहता हूँ, एग्जाम्पल के लिए मैंने सेलेक्ट कर लिया है। इसके अलावा type in the length of your course, यानी कि कितने साल की आपकी पढ़ाई है, तो पीजी होता है 2 साल का, यानी कि पोस्ट ग्रेजुएट, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने सेलेक्ट कर लिया है 2 ईयर। और यहाँ पर फुल टाइम कर रहा है, रेगुलर अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं तो फुल टाइम सेलेक्ट करेंगे। अगर आप पार्ट टाइम कर रहे हैं प्राइवेट तो पार्ट टाइम करेंगे। तो यहाँ पर डिस्टेंस लर्निंग भी आप अगर आप जो कर रहे हैं तो सेलेक्ट कर लेंगे अपने हिसाब से, ठीक है। और यहाँ पर एंटर your course fees, आपकी कोर्स की फीस कितनी है, आप यहाँ पर अपनी कोर्स की टोटल जो फीस है आपकी, मान के चलिए मेरे कोर्स की फीस है 2 लाख रुपए, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने टाइप कर लिया है 2 लाख रुपए। अब यहाँ पर इसके अलावा पूछ रहा है कि आपके पास कितना पैसा बचा हुआ है, यानी कि आपके पास कितना पैसा है आप अपने कोर्स में लगा सकते हैं। जैसे कि मान के चलो मुझे यहाँ पर 80,000 लिखना है, ठीक है। मान के चलो मेरे पास 80,000 पड़े हैं और 2 लाख रुपए टोटल फीस लग रही है, तो यहाँ पर 1,20,000 की मुझे रिक्वायरमेंट है, ठीक है। तो यहाँ पर आ चुका है, बस आपको यहाँ पर कैलकुलेट एलिजिबिलिटी पे क्लिक करना है। तो अभी आप देखिएगा मैक्सिमम एलिजिबल लोन अमाउंट है 1,20,000 और यहाँ पर एलिजिबल सब्सिडी अमाउंट है 30,600 रुपये और मंथली EMI मुझे देना है 1,040 का, जिसमें कि 8.5% का इंटरेस्ट भी है, ब्याज भी है और लोन टेन्योर है, यानी कि मैक्सिमम जो इसकी टाइम लिमिट है वो 20 साल की है। आराम से आप देख सकते हैं। और यहाँ पर आपको अप्लाई now करना है। अप्लाई now करने के बाद यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर एंटर करेंगे और ये जो कैप्चा आपको नज़र आ रहा है ना, इसको यहाँ पर फिलअप करेंगे। अगर ये समझ में नहीं आता है यहाँ से इजीली इसको चेंज भी कर सकते हैं। और सेलेक्ट करने के बाद आप इस बॉक्स को टिक करेंगे। टिक करने के बाद यहाँ पर प्राइवेसी पॉलिसी है लोन की, जो भी यहाँ पर प्राइवेसी पॉलिसी एक बार आप चेक कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं इसको कि इसके बारे में क्या दिया गया है। आप नीचे आएंगे, लास्ट में स्क्रॉल डाउन करेंगे पढ़ के, और लास्ट में आने के बाद इसको नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद टर्म एंड कंडीशंस है और इसको भी आप चेक कर लेंगे, पढ़ लेंगे। इसमें जो भी टर्म एंड कंडीशंस होती है कि कितना आपको लोन मिलेगा, कब आपको पे करना है, कितना साल लगेगा, सारी डिटेल दे रखी होती है। नेक्स्ट करेंगे और यहाँ पर डिस्क्लेमर है, डिस्क्लेमर इनकी कुछ पॉलिसी होती है, आप टिक करेंगे बॉक्स को और एग्री के ऊपर क्लिक करेंगे। अब आपको जो है गेट OTP के ऊपर क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक OTP आएगा, तो आप उस OTP message को यहाँ पर जो है फिलअप कर देंगे और थोड़ा वेट करेंगे। अभी हमारा वेरीफाई हो चुका है। यहाँ पर आपको अपना जीमेल ID enter करना है और यहाँ पर गेट OTP के ऊपर क्लिक करेंगे और अब आपके जीमेल ID पर एक OTP message भेज दिया गया है। अगर आपको OTP receive नहीं होता है तो आप जो है स्पैम वाले फोल्डर में जाएंगे जीमेल के ऊपर। तो जैसे आप स्पैम में जाएंगे तो वहां पर आपको OTP message आएगा, उस OTP message को आपको यहाँ पर फिलअप करना है। अब आप यहाँ पर अपना एक नया पासवर्ड बना लेंगे ताकि आप अपने अकाउंट को यहाँ पर लॉगिन कर सको और उसी पासवर्ड को आप दोबारा एंटर करेंगे। पासवर्ड आपको कम से कम 8 कैरेक्टर्स का और मैक्सिमम आपको जो है 20 कैरेक्टर्स का बनाना है और आपको यहाँ पर नंबर्स का भी यूज़ करना है। इसके अलावा आपको यहाँ पर कैपिटल केस अल्फ़ाबेट का भी यूज़ करना है, इसके अलावा स्मॉल अल्फ़ाबेट का भी यूज़ करना है और नंबर्स का भी आपको यूज़ करना है और स्पेशल कैरेक्टर का भी यूज़ करना है। तो चलिए हम अपना यहाँ पर पासवर्ड बना लेते हैं, उसी पासवर्ड को हम दोबारा एंटर कर लेंगे।
और दोस्तों अगर आप हमेशा कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को यार सब्सक्राइब करके यहाँ पर बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर प्रेस करके रखिएगा, ताकि फ्यूचर में जब भी आप हमारी वीडियो देखें तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए सबसे पहले।
तो हमने यहाँ पर पासवर्ड बना लिया है। अब हम करेंगे प्रोसीड के ऊपर क्लिक। क्लिक करने के बाद आप थोड़ा सा वेट करेंगे और यहाँ पर आपको नीचे आना है, congratulation we have found one scheme for you, और यहाँ पर आ चुकी है स्कीम। और यहाँ पर इस तरीके से आपको बस अगर आपको डिटेल को एडिट करना है तो आप एडिट भी कर सकते हैं, अदरवाइज अगर आपको प्रोसेस करना है तो प्रोसीड करेंगे। और एक बार आप चेक कर लेंगे कि आपने जो जो यहाँ पर जानकारी फिलअप करी थी आप उसको एक बार अच्छे से चेक कर लेंगे और दोबारा से आपको उसको कंटिन्यू करना है। उसके बाद दोस्तों आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर यहाँ पर एक SMS भी आएगा कि अगर आप एलिजिबल होंगे तो आपको इस तरीके से मैसेज आएगा, hi congratulation you are eligible for CSIS Jan Samarth, यानी कि अगर आप एलिजिबल होंगे तो आपको मैसेज आ जाएगा। और उसके बाद आपको यहाँ पर जो है इसको प्रोसेस करना है, आपको बस प्रोसीड करना है। प्रोसीड के बाद आप नीचे आएंगे और यहाँ पर आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद इनकम टैक्स का यहाँ पर जो है इस तरीके से कुछ डिटेल दिया गया है, कोई घबराने वाली बात नहीं है, बहुत ईजी है गाइस ये। नेक्स्ट करेंगे और यहाँ पर उद्यम है तो यहाँ पर आप नीचे आएंगे, नेक्स्ट करते जाएंगे, लास्ट में आएंगे और इसको आप रीड करके एक बार नेक्स्ट कर लेंगे, ठीक है। इस तरीके से एग्री एंड प्रोसीड करेंगे और अब आपको बस यहाँ पर अपना
आधार नंबर एंटर करना है, जो भी आपका आधार नंबर है, और आपको टिक करना है यहाँ पर। गेट OTP करेंगे, आधार के नंबर पर जो भी नंबर रजिस्टर्ड है उस पर OTP आएगा, उसको वेरीफाई करते जाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर अपने डॉक्यूमेंट के अपलोड करना है और स्टेप बाय स्टेप आप इस प्रोसेस को कंप्लीट कर लेंगे। फिलहाल दोस्तों मुझे लोन की रिक्वायरमेंट नहीं है, मैंने आपको बताने के लिए कि कैसे आपको अप्लाई करना है ये वीडियो बनाया है, तो इसको मैं आगे प्रोसेस कंप्लीट नहीं कर पाऊंगा क्योंकि गाइज मुझे नीड नहीं है। जिनको नीड होगा वो अपना अपना यहाँ पर चीज़ें अपलोड करते जाइएगा और इस तरीके से आपको बहुत ही आसानी से लोन मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से Jan Samarth portal के थ्रू लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं।